हेलो दोस्तों सभी को नमस्कार दोस्तों यह 3HP का सोलर बाटर पंप चल रहा है यहाँ पर और इसका फोर्स देखे कितना जवरदस्त है तीन इंची फूल प्रेसर पानी दे रहा है और बाटर लेवल लगवग बही 18-20 पिट के अराउंड है लूवी कंपनी का है और इसका फोरी डिटेल में जानकारी दूंगा पूरा एटुजएट पानी क्यों ज्यादा दे रहा है क्या कारण है और कितने इसमें पैनल लगे हुए है इस सब बताऊंगा उससे पहले अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर लें दोस्तो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि बहुत सारे हमारी वीवर एंसे चैनल सब्सक्राइब नहीं करते तो अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लें क्योंकि यह चैनल सिर्फ आपकी जानकारी के लिए बनाया गया सोलर से एलेटिड इस सोलर पंप सोलर आटा चक्की या घर पर जो सोलर लगाते ह मेंली इसमें सोलर के जितने भी प्लांट है या स्पेसिफिक एसन है वही हमने इसमें कवर करने एकोसिस की अपने चैनल पर तो दोस्तो इसकी डिटेल वीडियो आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखें पूरा एटुजाएट समझाएंगे और चलिए हमें इसकी डिटेल वाट पावर में इतना है यहाँ पर पानी दे रहा है यह इसका ओस्वाल कंपनी का तीन एच्पी का थ्री फेस कंट्रोलर है यह इसकी लूवी कंपनी की मोटर है आप देख सकते हैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में अभी डिटेल में बताऊंगा कि इसमें क्या-क्या क कितने बोल्ट कितने एंपर इसको चाहिए सबसे पहले अब मैं आपको इसके पैनल दिखा देता हूं पानी का फोर्स आपने देखी लिया यह देखिए चार वाई-चार का पंप है चार इंची का बैंड है लेकिन जो डिलीवरिय भी दे रहा है तीन इंची पूरी प्रेसर है और दोस्तों बायर कौन सा लगाना है वो मैं आपको अभी बताऊंगा क्यों यही छोड़ी छोड़ी चीजे होती है कि लोग गलत बायर लगा देते हैं गलत कनेक्शन कर लेते हैं फिर कैते हैं यार पंप हमारा पानी नहीं दे रहा या गलत चैन कर लेते हैं कंट्रोलर या मोटर का तो उससे भी हमारा पानी जो ठीक से नहीं दे पाता है इसमें सारा बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको कौन सी मोटर कौन सा कंट्रोलर कौन सा पैनल कौन सा बायर आपको लेना है तो चलिए सब से पहले मैं आपको पैनल दिखा देता हूं जैसा कि बता है 90 से 100 मीट दूर है और अभी आप देख रहे हैं मेरे बताने जरुती नहीं है इसमें फेकनेस कुछ नहीं है डिस्टेंस एक्षुल में इतनी है आप देखी रहे हैं यहाँ पेनल के पास यहाँ पर लगग पूची चुगा हूं यह यहाँ पर 10 पैनल है इनको हमने जमीन पर फ्लैट डा रही है यह आप देख सकते हैं किस कंपनी का पैनल है यहाँ पर यह रहा हूं यह घृत बहुत अच्छा वह कि घृट안 से सागे धूंका यह सिस्टम लगा हुँआ है और यह system size यहांपूर निगोई में लगा हुआ है दोस्तो अब मैं आपको इसके controller के specification दिखाता हूँ देखिए यह दोस्तो इसका Oswal Company का controller है अब में चीज यह है कि इसमें जो हमने बाइर लगाया वो 6 mm का लगाया है कि यहां पर करेंट पूरा आ रहा है या नहीं आ रहा है यह आप देखिए यह देखिए जैड़ किलो वाट पावर अभी मोटर लेकर के इसमें चल रही है और कितने एमप्यर 197 बोल्ट लेकर के यह मोटर अभी चल रही है क्योंकि यह मोटर है भी 220 बोल्ट में है 197 बॉल्ट लेकर करके चल रही है देखिए बॉल्ट इस्टेज और इसमें मैं चीज यही कि ampere कितने आ रहा है करेंट पूरा आ रहा है या नहीं आ रहा है दोस्तों क्योंकि दूरी 90-100 meter तो कितना करेंट यहां तक controller तक आ रहा है करेंट पूरा आना चाहिए तो बो मैं आपको दिखाता हूँ ठीक है जैसा कि मैंने बताया कि 7-8 Ampere ये एक स्रीज निकालती है सारे पैनल स्रीज में बनाए हुए लगो 36 बोल देखिए 7.3 Ampere लगो सारे 7 Ampere करीब इसमें दोस्तों यहां पर आ रहे हैं और जबकि पूरी स्रीज कितने Ampere निकालेगी 8 Ampere क्योंकि सारी स्रीज हमने करी हुई है तो यहां पर बोल्ट बढ़ जाएंगे और Ampere उतने ही लएंगे जितना हमारा एक सिंगल पैनल इसमें निकालेगा सारे 7 Ampere करीब इसमें आ रहे हैं दोस्तो अब यही रीजन है कि पूरा current यहां पर क्यों आ रहा है क्योंकि हमने जो वायर यूज किया है वो 6 mm का DC वायर यूज किया है जो हम अपने घर में बैट दिया इन्वेटर में लगाते हैं वही वायर क्योंकि दोस्तों DC करेंट जो होता है जब आप बायर लगाते हैं जितना मोटा बायर उसमें लगाएंगे जिए छोड़े छोड़े तार जिसके अंदर होते हैं उसमें बहुत अच्छा फिलो उसका जाता और फावर लॉस भी नहीं होता अगर आप यहीं पर इसमें 1.5 mm का बायर लगाते हैं तो दोस्तो आदे एमपेर 4 या 5 एमपेर यहां पर आते फिलोग बोलते क्या इतनी दूर से हमने लगाया और पानी यहां पर कम दे रहा है अब देखिए इतनी दूर से हम कंटोलर तक लगो 90-100 मीटर दूरी तक हम बायर लेकर करें हैं फिर भी पूरे साड़े 7 एमपेर इसमें आ रहे हैं लग पैनल भी इतनी साड़े 7-8 एमपेर जनेट करता है पूरी स्रीज में अब दोस्तों इसकी मोटर की बात कर लेते हैं मोटर कौन सी है तो देखिए यह लूबी कंपनी की मोटर है दोस्तों सेंट्रिफूगल मोनोसेट पंप जैसा कि मैंने पहले ही बता है कि MDS 335 मोडल ह है यह लो बॉल्टेज लो एमपेर पितना सांदार चलता है मोटर थोड़ी कोस्टली होती है और मोटर के मुकाबले लेकिन परफोर्मेंस बहुत सांदार होता इस पेसली सोलर पर बहुत अच्छी चलती है और मोटर भी सोलर पर चलती है दीए 4 बाई 4 में इसकी डिलिवरी है, हैड, इसका कितना है, 9 मीटर, यहीं 9 मीटर गेराई से आप इससे पानी खीष सकते हैं, हैड रेंज है, 6-14 मीटर, 6-14 मीटर ऊपर तक आप इसमें पानी चड़ाएंगे, 760 लीटर एक मिनट में पानी देगा, कितने पे, दोस्तों, यह 9 मीटर पे अगर आप इसको चलाते तो देखिए चार सो पचास चार सो पंदरा बोल्ट लेकर कर चलेगा करंट लेगा तीन पाइंट नबब एमपेर अगर आप इसके कनेक्शन डेल्टा में करते हैं तो लगवग यह लेगा साड़े छैसे साथ एमपर करीब यह पर फॉर्मेंस आप इसका यहां पर देखिए र देख रहे हैं अगर आप बाटर लेवल आपके यहां भी इतना ही है 20-25 प्रिट तक तो हम इतना ही पानी आपको निकाल करके इसमें देंगे आपने देखिए दोस्तों कितना देवर्दस्त तीन इंची का ब्रैंड है पूरा प्रेसरी समय आ रहा है और दोस्तों अगर यह क भी इसमें जानकारी ले सकते हैं कोई आपको स्यलर परण लाट फाट लाट उ सलर आटा चक्की लागवाणि हो यह यह रोम औ편 चीज है लेनी यह मेर वाड़ चुद नहीं चाहिए चाई है आपका pump AC हो या DC हो अगर DC pump होगा जो हम डाइरेक्ट चलाते हैं तब भी आपका minimum 4 mm का बायर चाहिए तो आपके पूरे ampere क्या होता है बोल्ट तो पूरे पहुचेंगे लेकिन अगर अगर अपने कम का लगाया बायर तो ampere पूरे मोटर तक नहीं पहुचेंगे अगर 4 या 6 mm लगाते हैं तो पूरे ampere आपके कंट्रोलर या मोटर तक पहुचेंगे चाहिए बसरती दूरी कितनी भी हो थोड़ा बहुत पावर लोस होगा लेकिन इतना नहीं होगा अगर वहीं आपने 1.5 mm का बायर लगा है तो दोस्तो आधा ही करंट आपके कंट्रोलर या मोटर तक पहुचेगा और में या 6 mm लगाएंगे तो डीशी करंट को जितना ज्यादा मोटा लगाते हैं इतना मोटा भी नहीं कि आप उसमें जो सीधे 20 mm का लगा दे 6 या 4 mm आपको लगाना है बेस्ट बायर रहता है डीशी करंट के लिए ज सारी BFD अच्छी है तो हमने यहां पर यह वह सवाल का लगाया परफॉर्मेंस आपने देखा इसका कैसा है जैसा कि मैंने आपको बताया और दूरी जैसा कि मैंने बताया कि 90-100 मीटर आप इतनी दूरी है बहुत से लोग मुझसे कई बार पूछते हैं कि हमारा 500 मीटर दू दूर आप चला सकते हैं तो उसकेस में क्या होगा दोस्तों कि आगर तीन सब्सक्राइब और बढ़ा दें तो आप 500 मीटर दूर अपना चला सकते हैं परफॉर्मेंस इसका आपने देख लिया कितना जवर दस्त है और जैसा कि मैंने बताया कि यह किसी को चाहिए तो मुझे कॉंटेट कर सकता मेरा जो दूसरा अल्टरनेट नंबर है तो में बता देता हूं मेरा नंबर है 95-698-39337 इस नंबर भी कॉल करके आप इसके विसे में जानकारी ले सकते हैं तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी जरू बताएं इस वीडियो मैंने सारी जानकारी जो देने की अपनी तरब से बेस्ट कोशिस किए मैं चीज होती है दोस्तों देए परफॉरमस अगर आपको पानी अच्छा मिला है किसान खुष है जिसने लगवाया है तो हमें भी खुषी मिलती है के भी हमारा भी नाम हो रहा है और कंपणी का भी नाम हो रहा है कि हाँ अच्छा प्र प्रफॉर्मेंस के साथ तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए अगर कोई भी इसके बारे में कोई संसे हो आपका तो कमेंड करके पूछ सकती है यह नमबर बता दिया वार्षप पर जानकारी ले सकते हैं और इसी पर अपना सपोर्ट बनाए रखें बहुत बहुत धन्यवाद सभी का